अपने पैसे कमाने की जर्नी को स्टार्ट करो HIBOX के साथ। मिस्ट्री बॉक्सेस के अंदर जो आइटम्स हैं उनका प्राइस हमेशा मिस्ट्री बॉक्सेस के प्राइस से हायर रहेगा। HIBOX app पर जो पेमेंट गेटवे अवेलेबल है, आप अपने कन्वीनियंस के हिसाब से अपना पेमेंट मेथड चूज कर सकते हैं। चलिए अब हम मिस्ट्री बॉक्स को परचेज करते हैं और मिस्ट्री बॉक्स को ओपन करते हैं। और कोई ऐसा आइटम निकल जाता है जिससे आप सेटिस्फाई नहीं है तो आप रीसेल बटन पर क्लिक कर कर उसको रीसेल कर सकते हैं। HIBOX की गारंटी है हमेशा रीसेल का प्राइस ज्यादा ही रहेगा जिस पर आपने मिस्ट्री बॉक्स को परचेज करा था। रीसेल करने के बाद आपको मिलता है लकी ड्रॉ, जिसमें आप जीत सकते हैं iPhone, MacBook, L V bag and cash rewards. मेरा कैश निकल गया, अब मैं इसको क्लेम कर लेता हूँ। रीसेल किया हुआ रिवॉर्ड आप चौबीस घंटे बाद क्लेम कर सकते हैं। मैंने इन्वेस्ट करे थे तीन सौ रुपए, जिसमें डेली प्रॉफिट मेरा सोलह रुपए का हो रहा है और मंथली प्रॉफिट होगा चार सौ अस्सी रुपए का। जितना ज्यादा आप रीसेल करोगे उतना ज्यादा आप अर्न कर पाओगे। तो आज ही अपनी अर्निंग की जर्नी को स्टार्ट कीजिए HIBOX के साथ।
कैसे लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी है।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, न्यू जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसे कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके, हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा?
हम्म हम्म
चुलबुलापन है?
चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है,
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं?
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
Yeah, it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
Okay okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके। अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है।
एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा ना।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, तानाजी वाज ऑलमोस्ट डिफरेंट कैरेक्टर, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है।
हम्म
तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या,
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर, फादर और डॉटर की रिलेशन जो दिखाई है अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है।
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
जवानी जाने मन बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी, मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी है।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
कैरेक्टर? ओके, और जो new कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
सॉर्ट ऑफ इमोशनल एंड में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसे कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पर आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे। बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है, not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन अ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा ना।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है।
हम्म
उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
<laughs> चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी, नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है डेब्यू film है, ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ, समझा ना।
okay,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे।
हाँ हाँ, वही है उसके। सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ।
तो रिलेट किया आप?
अच्छा है।
ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ, क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you.
कैसे लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
लग रहा था बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
सॉर्ट ऑफ इमोशनल एंड में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है, सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में।
डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा कर के ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है, और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया। फिर
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की?
एक्टिंग ठीक है।
Tabu की एक्टिंग कैसी है?
ठीक है उनका।
सैफ?
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं।
वल्गैरिटी नहीं है।
नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन अ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है।
हम्म
उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा।
आप इमोशनल हो गए?
तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या,
चलिए, कितने स्टार देंगे पांच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है? बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
जवानी जाने मन बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, In today's world you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब ख़त्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी, मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad. Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसे कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो।
वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है, सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है।
राइट,
तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर, लेकिन अच्छा है।
हम्म
सैफ का भी बहुत बढ़िया था और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके।
हम्म।
अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है।
एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है।
हम्म
तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके।
हम्म।
तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
जवानी जाने मन बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है।
और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ को, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था। काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो new कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
सॉर्ट ऑफ इमोशनल एंड में।
Throughout the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसे कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पर आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे। बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया।
फिर
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, Tabu की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है, ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है,
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है, not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं, हाँ फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं,
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good, not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन अ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए, मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी, नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है।
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
okay,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजी हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। तब्बू का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमोद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad. Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में से? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of a story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके, हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है, सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं?
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है, और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so large ना एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या,
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है? बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर?
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको।
<clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब ख़त्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी, you know, but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था। काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो।
वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है, सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है।
राइट,
तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर, लेकिन अच्छा है।
हम्म
सैफ का भी बहुत बढ़िया था और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके।
हम्म।
अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है।
एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, तानाजी वाज ऑलमोस्ट डिफरेंट कैरेक्टर, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है।
हम्म
तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके।
हम्म।
तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा।
हम्म
थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
जवानी जाने मन बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है।
बट मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजी हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी, मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था। काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
सॉर्ट ऑफ इमोशनल एंड में।
Throughout the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसे कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे। बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया।
फिर
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है, ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है,
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है, not good not bad,
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं,
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन अ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए, मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी, नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है।
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
okay,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजी हाँ जी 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 वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी। मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। तब्बू का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमोद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad. Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके, हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है।
सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया। फिर
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay.
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
सौ में से सौ।
ओके।
हम्म।
अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है।
एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके।
हम्म।
तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजी हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी, मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। तब्बू का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know, but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
सॉर्ट ऑफ इमोशनल एंड में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पर आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे। बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है, not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं।
वल्गैरिटी नहीं है।
नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना एवरेज।
Good good यानी average है।
हाँ, not larger than a good but it's good. Saif Ali Khan अच्छा है।
okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन अ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो ऐसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
okay,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे।
हाँ हाँ वही है उसके। सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ, क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know, but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you.
कैसे लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके, हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं, काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है, और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं?
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है, और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, Tabu की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है Alaya,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर।
राइट। हम्म
लेकिन अच्छा है, सैफ का भी बहुत बढ़िया था। और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके, अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है,
हम्म। एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके, तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
हम्म। लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या,
चलिए, कितने स्टार देंगे पांच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है? बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर?
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको।
<clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब ख़त्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। तब्बू का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी, you know, but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था, काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
हम्म लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो, पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है।
हम्म हम्म
And it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो।
वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम, हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं, काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है, सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पर वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं।
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे, बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया फिर।
और बस, और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
हम्म और एक्टिंग सभी की, तब्बू की एक्टिंग कैसी है?
एक्टिंग ठीक है। ठीक है उनका।
सैफ
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है अलाया,
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ?
जी। कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है। Not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं फैमिली के साथ, वल्गैरिटी नहीं है।
देख सकते हैं। हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं। नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so larger ना, एवरेज।
Good good यानी एवरेज है।
हाँ, not larger than a good but it's good.
Okay, सैफ की एक्टिंग कैसी है?
Saif Ali Khan अच्छा है। सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
हाँ, तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं। वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी, उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है।
राइट,
तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर, लेकिन अच्छा है।
हम्म
सैफ का भी बहुत बढ़िया था और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया की उसने भी अच्छा new का।
हम्म फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन आ, वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, okay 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 okay
ओके okay okay average है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
three.
सौ में से सौ।
ओके।
हम्म।
अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली ड्रामा है।
एक्चुअली देखिए देखिए देखिए, बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में या फिर?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है। ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। उस- अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
हम्म हम्म ओके ओके।
हम्म।
तो ये बताइए, आ, आ, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए उन्हें?
लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है ये।
हम्म
बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब ज़रा सा <laughs> तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप इमोशनल हो गए? मान लीजिए आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
हाँ, पता करूँगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या।
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच बिल्कुल।
Thank you. आपने देखा है जवानी जाने मन, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
picture अच्छी है?
हाँ
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं,
अच्छा है। और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई है, अच्छी है। नई नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका,
इमोशनल कहानी है जी। नई हीरोइन ने काम ठीक किया है।
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है,
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है उसका, डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
ओके,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके, सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
जवानी जाने मन बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ, क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। Tabu का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad, Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know, but again I will give three stars.
कितने स्टार पाँच में? Thank you. Thank you. कैसी लगी film आपको?
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी, अनएक्सपेक्टेड, बहुत अच्छी।
ओके, तानाजी में हमने देखा था सैफ को, उसके बाद अब इस अलग इमोशनल कैरेक्टर में आ रहे हैं, वो सब कितना अलग है, किस तरह से पोर्ट्रे किया पूरा कैरेक्टर?
राइट। हम्म काफ़ी यूनिक है, काफ़ी यूनिक है, एक्सपेक्टेड नहीं था। काफ़ी वेट उन्होंने लूज़ किया है, बहुत अच्छा।
ओके, और जो न्यू कमर है उसके बारे में कुछ कहेंगी आप?
लड़की भी, it was amazing, amazing, the entire story was amazing.
Okay, concept क्या है? मतलब हमने जब trailer देखा था तो कुछ अलग ही लग रहा था।
लग रहा था, बट then काफ़ी यूनिक है, new जनरेशन कनेक्ट कर पाएगी आराम से।
हाँ, Is this emotional और funny और
sort of emotional and में, through out the movie comedy है, कॉमिक जोन है पूरा।
ओके, तो कुछ मैसेज भी होगा इसके अंदर जब देखेंगे लोग तो?
है है अगर मैंने बता दिया लोग क्या देखेंगे, देख ले एक बार, ज़्यादा बेटर।
हाँ, फॉर एग्जांपल मतलब क्या एक्सपेक्ट करके जाए अगर देखना है तो?
फैमिली ड्रामा है थोड़ा सा।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
Five on five.
यार सबसे पहले कह देता हूँ, अगर आपने सैफ अली खान का जो है फर्स्ट मैरिज की कहानी को अगर आपको नहीं पता है या उसको स्क्रीन पे देखना चाहते हो, ये movie वो बताएगी आपको। It's like के सारा अली खान है, सैफ अली खान है और अमृता सिंह है। अमृता सिंह का रोल प्ले कर रही है Tabu and Sara Ali Khan it's like Alaya furniture वाला। सो यार it's a kind of story.
अरे ऐसा मत बोलिए, वो दोनों हैप्पीली कपल थे, साथ में रहा करते थे।
यहाँ पे भी काफ़ी हैप्पी है, लेकिन सैफ अली खान बहुत हैप्पी है। इतना हैप्पी है कि वो अपना एज भूल जाते हैं, बालों को कलर करके बार बार जाते हैं, टूट पड़ते हैं लड़कियों पे। And the best part of the movie, जैसा कि आपने trailer में देखा होगा, मैं स्टोरी रिवील नहीं कर रहा हूँ, trailer में आपने देखा होगा कि बस जैसे ही वो काउच पे जा करके स्टार्ट ही होने का सोच रहा होता है और वहीं पे आ जाता है उनको कि भाई देखो चांसेस है कि आप मेरे डैड हो।
हम्म हम्म
पूरी मूड स्पॉइल हो जाती है and it's horrible for everyone कि ऐसा सिचुएशन किसी के लाइफ में ना आए।
हम्म
मैसेज यही है कि यार ज़्यादा हैंकी पैंकी मत करो, <laughs> वरना ऐसे सिचुएशंस आ सकते हैं लाइफ में।
ओके ओके, हमने trailer में देखा था, हमने कुछ अलग ही हम हमारे दिमाग में जहन में चल रहा था। film में वो चीज़ है या फिर उससे भी ज़्यादा सीरियस है या फिर उससे भी ज़्यादा चुलबुलापन है?
हम्म हम्म आ, चुलबुलापन की अगर बात की जाए ना तो आपने कॉकटेल देखा होगा। मेरे माइंड में जैसे ये trailer आया था ना, मेरे माइंड में सिर्फ और सिर्फ कॉकटेल movie चल रही थी, लव आजकल वाला अपना सैफ अली खान चल रहा था कि यार काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग बंदा है। सेम तरह की है परफॉर्मेंस और उनका जो कैरेक्टर है वही है और वो उस कैरेक्टर में बहुत अच्छे जचते हैं, लगता ही नहीं है कि वो इस एज में है। तो यहाँ पे वही चीज़ है, लेकिन अगर नेक्स्ट वर्जन नहीं बोल सकते क्योंकि यहाँ पे दीपिका नहीं है और उस तरह का हॉटनेस नहीं दिखाया गया है।
कॉकटेल का नेक्स्ट वर्जन है।
पूरा फोकस जो है डॉटर पे रहता है और डॉटर के साथ में किस तरह से पैचअप होता है उसके ऊपर में रहता है। तो स्टोरी पे अगर आप एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रख रहे हो और इन्जॉय करना चाहते हो तो मेरा एक ही सजेशन है, एक्सपेक्टेशन थोड़ा कम कर देना तो movie को बहुत अच्छे से इन्जॉय कर पाओगे। और हर एक चीज़ प्रेडिक्टेबल है, आप कोई भी चीज़ देखोगे ना, कोई भी सीन देखोगे, आपको पता चल जाएगा नेक्स्ट डायलॉग क्या है, आपको हंसी ऑटोमेटिकली आ ही जाएगी कि यही होने वाला है, यही बोलने वाला है।
कई सारे अपीयरेंसेस है, you know, cameo, for example Chunky Pandey, Tabu का है, वो कुछ छाप छोड़ पाते हैं?
hmm hmm हम्म चंकी पांडे सबसे पहली बात अगर देखोगे तो थोड़े काफ़ी ज़्यादा यंग लगेंगे, वो लगेगा नहीं यार कि वो बुढ़ा चुके हैं इसमें, पता नहीं बहुत रॉकिंग लगे देखने में। डायलॉग एकदम गायब है, हमेशा जो है फेस एक्सप्रेशन से ही उनकी सारी चीज़ें आपको समझ में आएगी। गायब मीन्स है पर आप याद नहीं रख पाओगे। बस उनको जो इस movie के मैसेज के लिए यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी छोटा सा कैमियो है, लेकिन एंड में जा करके ये चीज़ समझ में आता है कि भाई फैमिली कितनी इंपॉर्टेंट है और वो चीज़ चंकी पांडे ही रियलाइज़ करवाते हैं।
ओके, तो कितने स्टार देंगे पाँच में से?
स्टार के मामले में बहुत ज़्यादा हार्श हो जाएगा, क्रिटिक्स की बात करो या पब्लिक रिव्यू की, तो यार two point five out of five.
नहीं, कुछ इतना मज़ा नहीं आया।
उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया। फिर
और बस और music अच्छा है थोड़ा, लोकेशन अच्छी है, यू के में शूट हुआ है।
और एक्टिंग सभी की?
एक्टिंग ठीक है।
Tabu की एक्टिंग कैसी है?
ठीक है उनका।
सैफ?
सैफ की एक्टिंग अच्छी है।
और जो न्यू कमर है Alaya?
Alaya F की भी एक्टिंग अच्छी है।
बाप बेटी का you know दिखाया गया है कॉम्बिनेशन film के अंदर, वो अलग है सबसे या फिर वही पुराना है या फिर कुछ
कुछ ज़्यादा इमोशनल नहीं लगा, ठीक है, not good not bad.
Not good not bad, मतलब देख सकते हैं।
देख सकते हैं हाँ, फैमिली के साथ देख सकते हैं।
फैमिली के साथ। वल्गैरिटी नहीं है?
नहीं।
कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
या it's good.
आ, क्या ओपिनियन है film देखने के बाद, क्या अलग है, क्या है, कैसा है?
कंसेप्ट थोड़ा अलग है, new है, लेकिन good good not so एवरेज, हाँ, not larger than a good but it's good.
good good यानी एवरेज है?
Saif Ali Khan अच्छा।
सैफ की एक्टिंग कैसी है?
सैफ की एक्टिंग एज यूजुअल बहुत बढ़िया है।
तानाजी जैसी है या फिर उससे अलग है?
तानाजी तो ऑसम थी, मतलब उसका कोई तोड़ नहीं, वो कैसा हिस्टोरिकल movie थी उस हिसाब से वो जॉनर भी उसका अलग था, ये जॉनर अलग है, तो मैच नहीं कर सकते वो कैरेक्टर और ये कैरेक्टर, लेकिन अच्छा है।
राइट,
सैफ का भी बहुत बढ़िया था और जो new हीरोइन आई है अलाया, उसका एकदम मतलब अच्छा था, इनोसेंट फेस था, बहुत बढ़िया कि उसने भी अच्छा।
फादर डॉटर का कॉम्बिनेशन कैसा है?
हाँ अच्छा है, बेटर है, लेकिन वो नहीं दिखता जो देखना चाहिए था, लेकिन है ठीक है, ओके Okay okay okay.
ओके ओके एवरेज है। कितने स्टार देंगे पाँच में से?
थ्री।
सौ में से सौ।
ओके। अच्छा ये बताइए, बाप बेटी का कॉम्बिनेशन दिखाया गया है, बोला जा रहा है कि फैमिली
देखिए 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 बाप बेटी का जो कॉम्बिनेशन आप कह रहे हो वैसा आपको लगेगा नहीं, आप ये लगेगा जैसे वो दोनों फ्रेंड्स है, ठीक है, मतलब बिल्कुल फ्रेंड्स जैसा ही चलेगा।
सैफ की एक्टिंग क्या कहेंगे, वो तानाजी से अलग है इस film में?
नहीं, Tanaji was almost different character, ठीक है, ये कैरेक्टर मतलब बिल्कुल ऐसा है जैसे बीस साल का एक स्टड बंदा है, ठीक है, तो मतलब दोनों में बहुत डिफरेंस है। अब तानाजी में तो बात ही अलग थी भाई, वो तो मतलब डेंजरस कैरेक्टर था, और ये मतलब बिल्कुल एक्साइटिंग स्टड लौंडा, मतलब बीस साल का लौंडा वाला कैरेक्टर दिखा है।
ओके ओके, तो ये बताइए, लोग जब देखने जाएंगे तो क्या एक्सपेक्ट करेंगे, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए?
लोग अगर देखिए इससे अगर फन एक्सपेक्ट करें, मतलब एक मतलब कहते हैं ना एक नॉर्मल सी stud simple life bachelor life वाली, अगर वो फीलिंग देखने जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। थोड़ी फैमिली वाइज भी मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं, मतलब वो भी मतलब हर चीज़ का कॉम्बो है। बाकी स्टड वाली जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब
इमोशनल हो गए
ज़रा सा तो एक पॉइंट पे हो ही जाओगे।
आप पिता बन जाते हैं, आपको पता चलेगा आप पिता बन गए, क्या फील करेंगे आप?
पता करूंगा कौन सी वाली है।
<laughs> रिवील कर रहे हो तुम।
और क्या
चलिए, कितने स्टार देंगे पाँच में से?
पाँच में से पाँच, बिल्कुल।
आपने देखा है Jawaani Jaaneman, कैसा लगा?
अच्छा लगा, अच्छी लगी है film.
Picture अच्छी है।
हाँ।
सैफ का कैरेक्टर कैसा है, बाप का रोल कर रहे हैं?
अच्छा है, और फादर मदर फादर और डॉटर की रिलेशनशिप दिखाई अच्छी है।
इमोशनल
नई हीरोइन जो काम अच्छा है उसका।
नई हीरोइन ने काम ठीक किया है?
ठीक किया है। डेब्यू film ऐसा लगता नहीं है।
film ऐसा लगता नहीं है, डेब्यू film है ऐसा लगता नहीं है।
डेब्यू film है, उसका डेब्यू film है ना। हाँ,
क्या अलग है picture में बताइए, आपने क्या समझा?
फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है उसके बारे में कहानी है, बहुत अच्छी बेहतरीन है।
हम्म फैमिली के मायने समझे आपने?
हाँ समझा ना।
okay,
गाने अच्छे हैं, ओले ओले।
ओले ओले गाने अच्छे हैं। आप पर्सनली कनेक्ट हुए picture से?
हाँ ठीक है, अच्छे है, वन टाइम वॉच है।
आपकी भी आपकी भी डॉटर होगी या फिर सन होगा, आप भी नाना जी बन गए होंगे,
हाँ हाँ वही है उसके। सही बात है।
नाना जी या दादाजी तो आप बने होंगे,
हाँ अच्छा है।
तो रिलेट किया आप? ठीक है, कितने स्टार देंगे पांच में से?
तीन।
Jawaani Jaaneman बहुत ही बढ़िया movie है और इसमें एक फादर और रिलेशन डॉटर के ब्यूटीफुल रिलेशनशिप के बारे में दिखाया गया है कि कितना खूबसूरत रिलेशनशिप है।
हम्म
वो एक बहुत ही केओटिक सीन से वो मिलते हैं जब पहली बार, और बहुत ही केओस और कन्फ्यूजन है, और बीच में you know they try to build rapport and then towards the end कितना you know वो रिलेशनशिप निखर के आता है। बट um, मुझे ये लगा कि movie निश ऑडियंस के लिए, it's not a mass entertainer, क्योंकि इसमें कोई आइटम songs नहीं है, थोड़ी बीच में बहुत स्लो पेस्ड हो जाती हैं और स्टोरी बढ़िया है, लेकिन बहुत patience चाहिए। तो I think जो क्लास ऑडियंस है, क्योंकि सैफ अली खान क्लासी रोल्स के लिए ही जाने जाते हैं, तो मुझे उनका रोल पसंद आया।
हम्म
जितने भी आप देखेंगे तानाजी और ओमकारा को छोड़ के जितने भी आज तक उन्होंने किरदार निभाए सब क्लासी हैं। <coughs> सो फादर और डॉटर का जो रिलेशनशिप है, केमिस्ट्री है, बहुत अच्छे से शो की गई है।
राइट राइट राइट। हमने इससे पहले कॉकटेल में देखा था सैफ, कुछ लोग कह रहे हैं हल्का फुल्का उसकी झलक भी है इस film में, ऐसा कुछ है या फिर
जी जी। कॉकटेल देख लीजिए, ये दिन ये दिल लगी देख लीजिए, या लव आजकल, कहीं ना कहीं आपको वो you know उनका एक ट्रेडमार्क, वो सिग्नेचर स्टाइल है कि बहुत ही अमीर फैमिली के, एफ्लुएंट फैमिली से हैं और बहुत ही थोड़े फ्रिवलेस हैं, फ्लर्ट करने वाले, और थोड़े से हैप्पी गो लकी टाइप्स और बिल्कुल you know बिंदास टाइप्स। तो वो कहीं ना कहीं उनको उनका कोई ना कोई हर movie में वो देखने को मिलता है। सिर्फ तानाजी में उनका अलग रोल था जिसके लिए बहुत अप्रिशिएट किया गया उनको। <clears throat> लेकिन ये जो movie है ये comedy movie है और हमें पता है कि वो बहुत अच्छी comedy करते हैं, तो उन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया।
कन्वे क्या कर रही है, बता क्या रही है picture?
वही बहुत ही संजीव, हाँ जी जी जी, वही मैंने कहा it's for niche audience.
अलग अलग सिचुएशन दिखाए हैं सबके, कन्वे क्या कर रही है?
वो all the complexities between you know how complex the relationships are in the modern day, in today's world, you know कहीं से भी uh, निकल के कोई भी रिश्ता आ सकता है and you'll bump into each other and you'll come to know that you know you are somehow related, it's a small world. और वो uh, uh, संजीदापन और वो रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को दर्शाया गया है, तो वो सब सबको शायद समझ भी ना आए। कुछ लोग they might still wonder what it is all about, क्योंकि दो घंटे से कम की movie है, कब स्टार्ट होगी और कब खत्म होगी आपको पता भी नहीं चलेगा।
चलिए ठीक है, तो एकदम अच्छी picture है या फिर एवरेज है या फिर ठीक ठाक है?
जी। मैं अबव एवरेज बोल सकता हूँ क्योंकि कहीं मैं बोर नहीं हुआ, कब स्टार्ट हुई कब खत्म हुई पता नहीं चला। तब्बू का भी एक छोटा सा रोल है, जितने भी सपोर्टिंग एक्टर्स है, फरीदा जलाल, कुमुद मिश्रा, कुक्कू शारदा का बहुत अच्छा रोल है comedy में। सो music, जितने भी रिमिक्स songs है वो भी अच्छे से प्रेजेंट किए गए हैं। It has been shot abroad. Nitin Kakkar का डायरेक्शन भी ठीक है। सो, एक बार देखी जा सकती है, मतलब uh, uh, बोल सकते हैं आपकी you know but again I will give three stars.
Thank you.
Thank you.